इस पूरी प्रिपरेशन के दौरान हर एक दूसरे दिन ऐसा लगता था कि शायद ये प्रिपरेशन छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि यदि आप घर से बाहर रहते हो तो एक तरह से दोस्ती आपके मतलब परिवार होते हैं, क्योंकि यदि आपको कुछ भी होता है पॉजिटिव नेगेटिव।
जी। संघर्ष सफलता की कहानी, स्वयं चयनित अधिकारी की जुबानी। नमस्कार दोस्तों, अब मेरे सामने Ankit जी, जिनका अधीनस्थ लेखा परीक्षा में चयन हुआ है, सर छिंदवाड़ा से आते हैं।
Yes,
आपको पूरे उत्कर्ष परिवार की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं।
thank you sir.
Ankit ji, कभी क्या ऐसा कभी कोई घटना हुई कि ऐसा लगा हो इस पूरी परीक्षा के दौरान कि यार बहुत दिक्कत हो रही है, छोड़ देता हूं, और यदि ऐसी कभी कोई घटना आपके दिमाग में आई हो तो फिर आपने इसको फिर से कैसे करके इसे रिकमबैक किया?
सर लगभग इस पूरी प्रिपरेशन के दौरान हर एक दूसरे दिन ऐसा लगता था कि शायद ये प्रिपरेशन छोड़ देनी चाहिए या किसी अन्य स्ट्रीम में हमें चले जाना चाहिए।
जी। जी।
लेकिन सर वही है कि फैमिली का सपोर्ट, स्पेशली मम्मी पापा और मेरे बड़े भाई का, और सर इसके अलावा जो दोस्त रहे हैं पूरी जर्नी में, सर उनका काफ़ी साथ रहा है, तो उन्होंने ही हमेशा इनकरेज किया है कि अभी तुम कुछ ही नंबर से शॉर्ट पड़ रहे हो या थोड़ा ही कम हो रहा है, थोड़ी और मेहनत करो, हो जाएगा।
जी। जी जी।
तो सर यही मुझे इनकरेज किया और मैं
तो यदि हम सही हैं तो इंदौर में आकर भी अच्छे दोस्त एक परिवार की भूमिका निभाते हैं, ये चीज कह सकते हैं।
आ, सर ये ज़रूर कहेंगे कि क्योंकि यदि आप घर से बाहर रहते हो तो एक तरह से दोस्ती आपके मतलब परिवार होते हैं, क्योंकि यदि आपको कुछ भी होता है पॉजिटिव नेगेटिव, या आप कुछ भी लर्न करते हो उनसे, पॉजिटिव हो या हो या नेगेटिव हो, यस सर, तो आप दोस्त से ही लर्न करते हो।
बिल्कुल, सुख दुख की कोई भी बात हो।
तो हाँ सर, वो दोस्त एक परिवार की ही भूमिका अदा करता है घर के बाहर।
इंटरव्यू में आपने कैसे तैयारी की, क्या आपकी स्ट्रेटजी रही है?
यस सर, तो इंटरव्यू की सबसे पहली प्रिपरेशन सर मैंने अपने डेफ के फॉर्म से ही शुरू की थी।
जी।
तो उसमें नाम, जिला और ये सब चीज़ों को मैंने अच्छे से पढ़ा, और उसके बाद सर उत्कर्ष में भी जो मैंने दो मॉक दिए हैं, तो सर दोनों मॉक में जो बोर्ड था सर काफ़ी अच्छा था और इसके जो क्वेश्चन थे वो रियल इंटरव्यू में भी रिफ्लेक्ट हुए थे।
बिल्कुल।
तो एक सर बोर्ड मेंबर हैं सर अनिल शर्मा सर, मैं उनका स्पेशली thank you करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे बाद में भी सर टाइम दिया और अपने
जी जी। आपकी अंतिम सफल आपको बनाने में सबकी भूमिका रही। तो उत्कर्ष का 21 साल का जो भरोसा है, आपने उस भरोसे को माना और एक अंशदान महत्वपूर्ण आपके जीवन में उत्कर्ष का भी है।
yes sir, yes sir, yes sir,
कई बार विडंबना रहती है कि राइटिंग प्रैक्टिस कब करना चाहिए, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं?
yes sir. सर इस पेपर में मैं मानता हूँ कि पहले मेंस की प्रिपरेशन कर लेनी चाहिए, क्योंकि फाइनली सिलेक्शन मेंस ही दिलाएगा।
जी।
तो सर यदि एक बार पूरा सिलेबस यदि पढ़ जाते हो तो उसके बाद आप धीरे धीरे मेंस की आंसर राइटिंग शुरू कर सकते हैं।
बिल्कुल।
तो सर आंसर राइटिंग सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मैं मानता हूँ sir.
और अब तो Syllabus भी बदल गया है, तो कह सकते हैं भाई कि अब प्री और मेंस सब एक ही जैसा है।
Yes sir.
यदि आप मेंस को अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, उसका फैक्ट डेटा आपको पता है, तो वो प्रीलिम्स हो जाता है।
Yes sir. Yes
prelims के अच्छे डेटा याद कर लीजिए, उसकी राइटिंग अच्छी प्रैक्टिस कीजिए, अच्छा फ्रेमिंग कीजिए, अच्छा इंट्रो बनाइए, अच्छा कंक्लूजन कीजिए, तो वो मेंस हो जाता है।
yes sir.
और अच्छे नंबर यदि आप मेंस में लाते हैं तो एक अंदर से अलग से ही कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस लगता है कि भाई इंटरव्यू तो निकाल ही लेंगे।
Yes sir.
किस बोर्ड में आप गए थे?
सर मेरा श्री राजेश लाल मेहरा सर ये यस सर।
मेहरा सर के बोर्ड में आपका रहा है, कैसा लगा आपको वहां जाके?
सर बोर्ड का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, आ, सारे मेंबर कोऑर्डिनेट कर रहे थे और हेल्प कर रहे थे सर।
ऐसा यदि कभी ऐसा हो जाए कि कोई प्रश्न हमें नहीं बन रहा, तब फिर क्या करना चाहिए?
यस सर.
जैसे नहीं बन रहा है तो फिर क्या उत्तर करना चाहिए? बच्चों के मन में कई बार क्वेरी रहती है।
सर मैं मेरे इंटरव्यू के दौरान भी एक दो प्रश्न क्रॉस क्वेश्चन में ऐसे आए थे जो, जो मतलब मेरे लिए एक तरह से डेड एंड थे और वो मेरे से बन नहीं रहे थे।
जी,
तो मैंने सर से सॉरी सर मुझे ये नहीं आ रहा है ऐसा कहा और सर ने नेक्स्ट क्वेश्चन सर पूछ लिया।
तो मैंने ऐसा कोई डरने की बात तो नहीं कि यदि हमें वहां नहीं बना तो बहुत टेंशन हो जाएगी।
नहीं सर, ऐसे कोई मुझे नहीं लगता कि ऐसे कोई डरने की बात है।
और जैसे कई बार ऐसा हो गया कि हमें नहीं बन रहा, हम थोड़े से हेजिटेट हो गए, कई विद्यार्थी जो वहां जाते हैं इंटरव्यू देने कई बार हेजिटेट हो जाते हैं, तो क्या बोर्ड पूरा पॉजिटिव चार्ज कर देते हैं फिर से?
यस यस सर, मेरा तो एक्सपीरियंस ओवरऑल पॉजिटिव ही रहा है।
जी
इवन जैसे uh, मेरे से एक प्रश्न पूछा था मानसून से रिलेटेड, तो सर उसमें मैंने कुछ लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ही दी थी बोर्ड मेंबर को।
जी
तो उसके बाद बोर्ड मेंबर ने ही मेरी हेल्प की कि आप आपने इसमें सिर्फ कुछ लिमिटेड चीज़ें ही कवर की है, तो और आगे का बताओ।
जी हाँ,
तो सर इस तरह से बोर्ड मेंबर भी सर वहाँ पूरी हेल्प करते हैं।
माने जो इंटरव्यू में कुछ क्वेश्चंस होते हैं वो जो हम मुख्य परीक्षा इंटरव्यू और प्रीलिम्स में पढ़ते हैं वो भी सहायता देते रहते हैं।
यस सर, यस सर, ज़रूर ज़रूर।
बिल्कुल, तो ये Ankit जी के साथ सफर था, संघर्ष से सफलता की कहानी, वो भी एक अधिकारी की जुबानी। तो जुड़े रहिए, नमस्कार।